हेलो प्यारे बच्चों, आज हम पाठ दो की शुरुआत करेंगे। पाठ दो में हम पाठ पढ़ने से पहले शब्दार्थ को समझ लेंगे। शब्दार्थ समझने से आपके लिए पाठ समझना बहुत आसान हो जाएगा। अब मैं आपको शब्दार्थ समझा रही हूँ, आप इसे ध्यान से देखना, ठीक है, और ध्यान से समझना। सबसे पहले शब्दार्थ है श्याम पट। श्याम पट्ट का अर्थ होता है ब्लैक बोर्ड। ब्लैक बोर्ड जिस पर चौक सफ, वाइट कलर की सफ़ेद चौक से लिखा जाता है। हमारे स्कूल में तो वाइट बोर्ड है जिस पर हम मार्कर से लिखते हैं, और पहले स्कूलों में ब्लैक बोर्ड होता था जिस पर टीचर चौक से लिखते थे। सेकंड नंबर पर है पीठ थपथपाना। पीठ थपथपाई मतलब शाबाशी दी। जब भी कोई अच्छा काम करता है तो उसकी पीठ थपथपाई जाती है, उसे शाबाशी दी जाती है। कहा जाता है ना, वेरी गुड, बहुत अच्छा वर्क किया, उसे कहते हैं पीठ थपथपाना। उसके बाद अगला है फूला नहीं समाना। फूला नहीं समाना मतलब बहुत खुश होना। जब भी हम कोई अच्छा काम करते हैं तो हम, हमें प्राइज़ मिलता है तो हम अपने आप में बहुत खुश होते हैं। अगला है व्यवहार। व्यवहार का अर्थ है बर्ताव। बर्ताव का मतलब जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं बिहेवियर। हम किसी से बहुत अच्छे से प्यार से बात करते हैं, किसी के ऊपर गुस्सा करते हैं, है ना, किसी को डांटते हैं, किसी के ऊपर चिड़चिड़ चिड़चिड़ाहट सी होती है, तो हम जिस तरह से जिस इंसान से बात करते हैं, बिहेव करते हैं, उसे कहते हैं बर्ताव। अगला है अवश्य। अवश्य का अर्थ होता है ज़रूर। जैसे हम आपको फेयर कॉपी कंप्लीट करने के लिए बोलते हैं कि बेटा अपनी कॉपी कंप्लीट करना, मैं कॉपी चेक करूँगी, तो आप क्या बोलते हो? जी मैम, मैं कल ज़रूर कर लूँगा। तो अवश्य का अर्थ होता है ज़रूर। अगला है क्षमा। क्षमा का अर्थ होता है माफ़ी। जब आप कोई गलती करते हो, हम आपको डांटते हैं, तो आप बोलते हो ना सॉरी मैम। सॉरी मतलब माफ़ी, क्षमा मांगना, माफ़ी मांगना। अगला है स्वयं। स्वयं का अर्थ है खुद। खुद मतलब आपको होमवर्क करने के लिए बोला जाता है ना कि अपना काम खुद करो, अपना काम स्वयं करो, मम्मी पापा से अपनी कॉपी का वर्क मत करवाओ, अपना होमवर्क खुद को करना चाहिए, वो है स्वयं का अर्थ है खुद। इसके बाद अगला है चकित। चकित का अर्थ है हैरान। कोई भी चीज़ को चकित मतलब चौंकना, हैरान होना। हम किसी चीज़ को देखकर एकदम चौंक जाते हैं, हैरान हो जाते हैं, आश्चर्य में पड़ जाते हैं, उसे कहते हैं हैरान। चकित का अर्थ है हैरान। अभी हमने पाठ दो के शब्दार्थ को समझा। इसके बाद अब हम पाठ शुरू करेंगे। आप पाठ पर ध्यान दीजिए, मैं क्या समझा रही हूँ।